आवाज जा रही है ना?
लाइन थोड़ा और नीचे कर दीजिए सर।
हेलो, म्यूट कर दीजिए ये लाइन,
ऊपर वाला, ऊपर वाला सर।
ऊपर वाला लाइन, ठीक ठीक, और ये लाइन थोड़ा सा नीचे जाएगी, ये पूरा ही दिख रहा है। देखिए आपको लास्ट वीडियो लेक्चर में हम आपको क्या बताए थे अल्कोहल का स्टरिफिकेशन से रिवीजन करना, स्टरिफिकेशन, स्टरिफिकेशन ये पढ़ना है। Esterification is the basically cleavage of, cleavage of OH bond है, क्लीवेज ऑफ OH बॉन्ड, ये भी उसी का एग्जांपल है। स्टरिफिकेशन भी reaction involving cleavage of OH bond is, ठीक ना, स्टरिफिकेशन। व्हाट इज स्टरिफिकेशन आप पढ़े हैं क्लास टेंथ में। Formation of, formation of ester, ester formation को क्या बोलते हैं हम, स्टरिफिकेशन। अब ये जो ईस्टर फॉर्मेशन है उसके लिए जो प्रोसेस है, बेसिकली ईस्टर फॉर्मेशन किस किस के बीच में होता है, इसके लिए पहला जो चीज़ है acid, carboxylic acid, carboxylic acid react with alcohol in presence of acid, in presence of acid to form ester. क्या फॉर्म होता है? ईस्टर फॉर्म होता है। अब कार्बोक्सिलिक एसिड और ले लेते हैं, जैसे एसिटिक एनहाइड्राइड या acid anhydride, anhydride react with alcohol, alcohol या फिनॉल कोई भी ले सकते हैं, अल्कोहल और फिनॉल किसी को भी आप यूज कर सकते हैं। React with in presence of acid to form ester, ये प्रोसेस एस्टरिफिकेशन है। थर्ड आपके एनसीईआरटी में एग्जांपल दिया है acid chloride, acid chloride in presence of pyridine, pyridine to form ester. क्या फॉर्म होता है? ईस्टर फॉर्म होता है। तो ये तीनों रिएक्शन आपके एनसीईआरटी में दिया हुआ है। हम इन तीनों रिएक्शन से हम इस प्रोसेस को बोलते हैं esterification. Formation of ester is called esterification. Carboxylic acid react with alcohol oblique phenol in presence of acid to form ester. Acidic acid anhydride react with alcohol or phenol in presence of acid to form ester, and acid chloride, acid chloride react with alcohol oblique phenol In presence of pyridine to form ester. अब इन रिएक्शनों को देखते हैं कि ये बनते कैसे हैं। यहाँ पर देखिए आप इसको एक्सप्लेन हम कर रहे हैं। अब हमारे पास OH बांड का ही क्लीवेज होना है, OH बांड का क्लीवेज होना है, तो अब हम फर्स्ट स्टेज को हम लेकर चलते हैं, एसिड को लेकर चलते हैं। R C O O H, ये आपका एसिड है। ये क्या है? एसिड है, कार्बोक्सिलिक एसिड है। ये पूरा नाम लिख दीजिए, इसका नाम carboxylic acid, R C W H plus alcohol H O R, alcohol, alcohol in presence of acid, reaction is reversible, presence of acid. तो यहां से ये चीजें जो है, ये एच ओ बांड का क्लीवेज होना है, इसका क्लीवेज होना है, ये क्लीवेज होगा तो यहां से एच निकलेगा और यहां से ओ एच निकलेगा to form R C O O R plus H two O. और यहां से वाटर को हम तुरंत जो है क्या करते हैं, आइसोलेट कर लेते हैं, नहीं तो रिवर्सन क्या है, रिएक्शन क्या है, रिवर्सिबल है, ये इधर बनना शुरू हो जाएगा, इसलिए वाटर को हम क्विकली यहां से क्या कर लेते हैं, आइसोलेट कर लेते हैं। ठीक है, तो ये स्टरिफिकेशन है। इसमें क्या बन गया, ये ईस्टर बना। क्या बन गया, ईस्टर बन गया। सेकेंड मेरा ये टॉपिक आ रहा है कि एसिड एनहाइड्राइड, इसका फार्मूला होता है R C double bond O O C double bond O R, ये है acid anhydride. R C O whole का ट्वाइस ओ टू, इसको लिख सकते हैं आर सी ओ होल का ट्वाइस ओ, इसी को हम लिख सकते हैं। ये है acid anhydride react with alcohol H O R, alcohol के साथ ये रिएक्शन करता है। ठीक है, तो यहां से ये पूरा ग्रुप, ये देखिए, ये पूरा ग्रुप यहां से ये निकल जाता है, ये पूरा ग्रुप निकल जाता है। ठीक है, in presence of acid to form R C double O R C double O, ये तो रहेगा ही, फिर ये ओ आर, ये क्या बन गया, ईस्टर बना कि नहीं बना, और plus R C double O H बन गया आर सी ओ, और ये ओ एच बन गया, क्या बन गया, कार्बोक्सिलिक एसिड बन गया, कार्बोक्सिलिक एसिड बन गया। तो इस प्रोसेस को भी स्टेरिफिकेशन कहेंगे, इस प्रोसेस को क्या कहेंगे, स्टेरिफिकेशन। थर्ड मेरे पास है acetyl chloride, R C double bond O C L, acetyl chloride है, ये एसिटिल क्लोराइड है। इसका रिएक्शन हम, ये है एसिड क्लोराइड, एसिड क्लोराइड या एसिटिल क्लोराइड भी कह सकते हैं इसको, है ना। इसका रिएक्शन हम एच ओ आर से हम कराते हैं। ये रिएक्शन इरिवर्सिबल होता है क्योंकि इसमें पिरिडीन प्रेजेंस होता है। पिरिडीन, पिरिडीन का फार्मूला आपको पता होना चाहिए, क्लासिफिकेशन में हम आपको बताए थे। तो ये पिरिडीन जो होता है, अगर नहीं पता है तो हम आपको बता दें पिरिडीन का फार्मूला क्या है। यहां से ये अलग होता है और बन जाता है R C double bond O O R, ester बना, क्या बना, एस्टर, और प्लस एच सी एल। इस रिएक्शन में जो एच सी एल निकलता है या एच सी एल जो है, पिरिडीन इस एच सी एल को क्या कर लेता है, एब्जॉर्ब कर लेता है। एब्जॉर्ब करने से क्या होता है कि रिएक्शन जो है इरिवर्सिबल हो जाता है। रिवर्सिबल ना होकर क्या रहता है, इरिवर्सिबल रहता है। पिरिडीन का रोल यही है कि इस रिएक्शन में जो निकलने वाला एच सी एल है इसको क्या कर ले, एब्जॉर्ब कर ले और रिएक्शन क्या हो जाए, इरिवर्सिबल हो जाए। इसके लिए समझने के लिए थोड़ा समझिएगा, पिरिडीन का जो फार्मूला है, पिरिडीन आपको पता होना चाहिए, पिरिडीन एक हेट्रोसाइक्लिक कंपाउंड है और ये बेंजीन रिंग में, बेंजीन रिंग में जब ये नाइट्रोजन यहाँ अटैच हो जाता है तो इसको पिरिडीन बोलते हैं। अल्टरनेट डबल सिंगल बॉन्ड, ये पिरिडीन है। ये क्या है, पिरिडीन, पिरिडीन है, आपको पता होना चाहिए पिरिडीन है। और एच सी एल जब इसको करता क्या है, एच सी एल को ये एब्जॉर्ब कर लेता है। एच सी एल में पॉजिटिव है और ये निगेटिव है, है ना, और ये आके यहाँ अटैच करेगा तो क्या बनेगा, जरा ध्यान से देखिएगा, ये ऐसे बन जाएगा, ये एन, ये पॉजिटिव एच हो जाएगा, और ये प्लस सी एल आकर के इसके साथ क्या हो जाएगा, अटैच हो जाएगा, सी एल आके यहाँ पर अटैच हो जाएगा और ये बना देगा आपका ये रिएक्शन, ये पॉसिबिलिटी है N positive H C L, ये ऐसे बन जाता है। माने एच सी एल जो है इसमें पिरिडीन में क्या हो जाता है, एब्जॉर्ब हो जाता है, इसका रोल है, इसलिए रिएक्शन क्या हो जाता है, इरिवर्सिबल हो जाता है। तो this process is called esterification. ये सारा का सारा एस्टरीफिकेशन है जिसमें एच ओ बॉन्ड का क्लीवेज होता है, ठीक है। अब हम इसी में देखते हैं एसिटाइलेशन दिया हुआ है, ठीक है। हम बात करेंगे अगला टॉपिक जो आपकी बुक में दिया है उसका नाम है एसिटाइलेशन। एसिटाइलेशन क्या है इसको समझें, और उसमें एस्पिरिन का फॉर्मेशन किया है, एस्पिरिन, हाँ, acetylation, acetylation, what is acetylation? जैसा कि नाम से आप देख रहे हैं, एसिटाइलेशन का मतलब होता है introduction of acetyl group in phenol is called acetylation. मतलब इसमें डेफिनेशन है introduction of acetyl group in phenol is called acetylation. Introduction of acetyl group in phenol is called acetylation. और इसमें दिया है formation of aspirin, formation of aspirin, aspirin. Aspirin एक प्रकार का मेडिसिन है जो एंटीपायरेटिक्स, एंटी इंफ्लामेटरी और एनाल्जेसिक होता है। यह एक ड्रग्स है एस्पायरिन जो एसिटाइलेशन से ऑब्टेंड होता है। और किसका एसिटाइलेशन कराते हैं? तो सैलिसिलिक एसिड का। Formation of aspirin from salicylic acid, from salicylic acid. Salicylic acid का हम एसिटाइलेशन करा देते हैं। क्या करा देते हैं? एसिटाइलेशन करा करके क्या प्राप्त कर लेते हैं? एस्प्रिन प्राप्त कर लेते हैं। तो देखिए, सॉरी, एस्प्रिन, हाँ, एस्प्रिन प्राप्त कर लेते हैं, एस्प्रिन ऑब्टेन कर लेते हैं। देखिए ये सैलिसिलिक एसिड है। सैलिसिलिक एसिड का मतलब अल्टरनेट डबल सिंगल बॉन्ड रहेगा ही यहाँ पे, यहाँ पर सी डबल ओ एच और यहाँ पर ओ एच है, तो this is salicylic acid, इसका नाम है सैलिसिलिक एसिड। और इसका रिएक्शन हम किससे करा रहे हैं? एसिटिक एनहाइड्राइड से। किससे कराएँगे? एसिटिक एनहाइड्राइड मतलब C S three C double bond O O C double bond O C H three से कराएँगे। तो यहाँ से ये चीज यहाँ से निकलेगी, C S three C double O H निकल जाएगा यहाँ से। तो क्या बनेगा इसको ध्यान दे देखिएगा, ये चीज तो ऐसे ही रहेगी, ऐसे रहेगा, अल्टरनेट डबल सिंगल आप कर देंगे, बोलिए, और ये सी डबल ओ एच रहेगा ही रहेगा, और ये तो ओ बचा है आपका ओ है ना, फिर ये क्या है सी डबल बॉन्ड ओ और ये सी एच, ये है aspirin, acetyl salicylic acid, acetyl salicylic acid, और प्लस क्या बच गया C S three C double O H, C S three C double O H. तो ये एस्पिरिन है, एसिटिल सैलिसिलिक एसिड है। This reaction is called acetylation. Salicylic acid में एसिटिल ग्रुप का इंट्रोडक्शन होना ही क्या है, एसिटाइलेशन है। तो एस्पिरिन एक इंपॉर्टेंट केमिकल है जो ड्रग्स में यूज किया जाता है, और यह आपको अभी बताया है एनाल्जेसिक होता है, एंटीपायरेटिक्स और क्या होता है, एंटी इन्फ्लामेटरी होता है। तो ये चीजें आपको बताया। एसिटाइलेशन क्या है, तो introduction of acetyl group in phenol is called acetylation. तो ये चीजें हैं, ठीक है। अब आगे हमको पढ़ना है reaction involving cleavage of CO bond. ये तो एचओ बॉन्ड का क्लीवेज मैंने आपको बताया, इसके पहले वाले भी लेक्चर में मैंने एचओ बॉन्ड का ही क्लीवेज बताया था। और अब रिएक्शन आपको पढ़ना है, इसका अल्कोहल फिनॉल का लास्ट है ये, reaction involving cleavage of CO bond, ठीक है। तो आगे हम देखेंगे reaction involving cleavage of CO bond, ये हेडिंग करेंगे आप, Reaction involving cleavage of CO bond. तो यहाँ लिख देते हैं हम reaction involving cleavage of CO bond, CO bond का क्लीवेज हमको दिखाना है। Reaction involving cleavage of CO bond. और इसमें पहला रिएक्शन दिया हुआ है reaction with, reaction with halogen acid. Halogen acid मतलब HCl या HX से रिएक्शन, हैलोजन एसिड से रिएक्शन। अब reaction of alcohol और phenol with halogen acid to form alkyl और एरिल हेलाइड्स। इसके पहले वाले प्रिपरेशन में आपने पढ़ा है ल्यूकास रिएजेंट। एल्किल हेलाइड के प्रिपरेशन में मैंने बता, आपको बताया था कि alcohol primary secondary tertiary alcohol से हम क्या बनाते हैं, एल्किल हेलाइड फॉर्म कर सकते हैं ल्यूकास रिएजेंट के साथ रिएक्शन करा के। तो ठीक वहीं यहाँ पर वही रिएक्शन है। क्या करना है, एल्कोहल जो है आर ओ एच है आपका, ओ एच बांड का क्लीवेज होना है। ये एल्कोहल अभी बाद में हम मैकेनिज्म समझा रहे हैं, और इसका रिएक्शन हम एच सी एल और ऊपर ले लेते हैं Z N C L two. तो यहां से ये चीजें ओ एच बांड का क्लीवेज होना है ना, सीओ बांड का क्लीवेज, तो ये चीज यहां से निकलेगी। सीओ बांड का क्लीवेज होना है, ये आर सी ओ, ये सीओ है, इसका क्लीवेज होना है और बन जाएगा हमारा R C L plus H two O. This is the dehydration process, ये डिहाइड्रेशन प्रोसेस है। तो इस तरह से हम देख रहे हैं कि एल्कोहल से यहां से अगर हम ये सी एच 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 लेते हैं और ये ओ और एच है, तो यहां से इस बांड का क्लीवेज हो रहा है इसके साथ एच सी एल के साथ, और यहां से ये चीजें अलग हो जा रही हैं और बन जा रहा है हमारा C S three C L plus H two O और यहां Z N C L two है। तो ये चीजें होती हैं, acetyl chloride alkyl halides form होता है या एरिल हेलाइड फॉर्म हो जाता है अगर हम ल्यूकास रिएजेंट से रिएक्शन कराते हैं तो। और what is Lucas reagent? Lucas reagent आपको बताया, पूछा जाए कि व्हाट इज ल्यूकास रिएजेंट, तो आप सीधे बताइए कि HCl, concentrate HCl and ZnCl2 के मिक्सचर को हम बोलते हैं Lucas reagent. Mixture of concentrate HCl and ZnCl2 is called Lucas reagent. इसी के मिक्सचर को हम ल्यूकास रिएजेंट बोलते हैं। तो मेरे पास ये ल्यूकास रिएजेंट से जब रिएक्शन करा रहे हैं तो हमारा क्या बन रहा है, एल्किल हेलाइड बन रहा है। अब हमें ये देखना है कि ये ल्यूकास रिएजेंट से रिएक्शन कराने पर एल्किल हेलाइड बन, बन कैसे रहा है, इसको जरा ध्यान से देखिएगा। तो इसका मैकेनिज्म हम आपको थोड़ा सा यहाँ पर बता चुके हैं, लेकिन फिर भी यहाँ रिवीजन कर रहे हैं। जैसे आर ओ और एच है, ओ के ऊपर लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है, ये लेविस एसिड का काम करेगा, लेविस एसिड ये न्यूक्लियोफाइल ही है एक तरह से। और ल्यूकास रिएजेंट में क्या है, Z N C L two है, ये लेविस एसिड होता है, लेविस एसिड होता है। अब ये न्यूक्लियोफाइल यहां अटैक करेगा, यहाँ पे अटैक करेगा। जब यहाँ पर अटैक करेगा, ठीक है, तो बनेगा आर ओ और ये एच पॉजिटिव और ये बन जाएगा Z N C L two और ये माइनस। ये गया तो चार्ज क्या आएगा, माइनस आएगा, आएगा। अब करना क्या है कि यहाँ पर हम देख रहे हैं कि मेरे पास एच सी एल है, अरे Z N C L two में एच सी एल भी तो हमारे पास है, एच सी एल है तो एच सी एल में ये सी एल निगेटिव और ये पॉजिटिव है। अब ये अगर चीज यहाँ शिफ्ट होता है तो आर पॉजिटिव बचेगा, आर पॉजिटिव बचेगा। भाई ये इसका इलेक्ट्रॉन पेयर जब यहाँ शिफ्ट हो जाएगा तो ये कार्बोकैटायन फॉर्म हो जाएगा। जब कार्बोकैटायन फॉर्म होगा तो इसके साथ ये चला जाएगा सी एल निगेटिव, और सी एल निगेटिव जाएगा तो बन जाएगा R C L, R C L, और क्या बचेगा Z N O H C L two के ऊपर, टोटल के ऊपर क्या है, माइनस चार्ज है ही टोटल, ये चार्ज हम उसके ऊपर बाहर दिखा देते हैं। अब एच का प्लस, यहाँ एच सी एल में एच प्लस है, ये एच प्लस जो है यहाँ से रिएक्शन करके यहाँ से एच टू निकाल देगा, निकाल देगा तो बन जाएगा Z N C L two अब प्लस एच टू ओ। ये पीछे हम बता चुके हैं। तो ये रिएक्शन मैकेनिज्म में आप चाहें तो दिखा सकते हैं, इंट्रोड्यूस कर सकते हैं कि एल्कोहल आर ओ एच, ये लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है, Z N C L two Lewis acid का काम करेगा, इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करके बना देगा आर आर और ये बनाएगा O H Z N C L two, ये निगेटिव और ये पॉजिटिव। ये इलेक्ट्रॉन जो है अपने साथ ये ऑक्सीजन इलेक्ट्रॉन को लेके जाएगा, ये शेयर्ड इलेक्ट्रॉन इसके साथ चला जाएगा क्योंकि ऑक्सीजन मोर इलेक्ट्रोनिगेटिव। अब ये आर पर पॉजिटिव चार्ज होगा और ये आर पर पॉजिटिव जो है सी एल के साथ मिलकर आर सी एल फॉर्म कर देगा और ये बना देगा Z N O H C L two, total के ऊपर क्या है, माइनस चार्ज है, और ये एच प्लस के साथ रिएक्शन करके एच टू निकाल देगा और Z N C L two form हो जाएगा। तो ये इसका मैकेनिज्म है। हालाँकि ये मैकेनिज्म हम पीछे एल्किल हैलाइड के लेक्चर में हम आपको बता चुके हैं, वहाँ से भी इसको आप देख सकते हैं, ये मैकेनिज्म हम आपको पढ़ा चुके हैं। तो ये चीजें हैं, ल्यूकास रिएजेंट की बात हम कर रहे हैं, ठीक है। अब देखिए आगे थोड़ा सा देखिएगा, इसको समझिएगा एक चीज और। हम इस ल्यूकास रिएजेंट के थ्रू एल्कोहल का टेस्ट भी कर सकते हैं कि एल्कोहल प्राइमरी एल्कोहल है कि सेकेंडरी एल्कोहल है कि टर्सरी एल्कोहल है। तो to identify primary, secondary and tertiary alcohol from Lucas reagent, इसके लिए हम एक्सपेरिमेंट करते हैं। एक्सपेरिमेंट क्या करते हैं, माने test of alcohol, test of alcohol, alcohol का टेस्ट करते हैं कि alcohol is primary, secondary और टर्सरी। ये किस तरह का एल्कोहल है, ये ल्यूकास टेस्ट से हमें पता चलता है।
ल्यूकास टेस्ट इसका कराते हैं। ल्यूकास टेस्ट से हम ये आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि अल्कोहल प्राइमरी है कि सेकेंडरी है कि टर्सरी है। और आप देखिए उसमें अच्छी तरह से उसमें थोड़ा सा मेंशन भी किया है टर्बिडिटी के केस में। अगर हम प्राइमरी सेकेंडरी टर्सरी अल्कोहल में हम ल्यूकास रिएजेंट मिलाते हैं तो टर्बिडिटी ऑब्टेंड होती है, धुंधलापन दिखाई देता है। वो कैसे देखिए, जैसे मान लीजिए मेरे पास ये थ्री डिग्री एल्कोहल है, थ्री डिग्री एल्कोहल है। अब थ्री डिग्री एल्कोहल का मतलब हुआ सी आर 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 और ओ एच, यही ना, ये थ्री डिग्री अल्कोहल होगा ना। इसमें हम ल्यूकास रिएजेंट मिलाते हैं, मतलब Z N C L two plus H C L, ये ल्यूकास रिएजेंट है ना। इसको मिलाते हैं तो जो ही मिक्सअप करते हैं टर्सरी अल्कोहल में ल्यूकास रिएजेंट, इंस्टेंट टर्बिडिटी मिलती है, टर्बिडिटी, टर्बिडिटी हमको तुरंत मिल जाती है। मतलब जो ही Z N C L two tertiary alcohol के साथ मिलता है, इंस्टेंट टर्बिडिटी हमको मिल जाती है। अगर इंस्टेंट टर्बिडिटी आ रही है तो समझिए क्या है, टर्सरी अल्कोहल है। लेकिन अगर टू डिग्री अल्कोहल है, ये टू डिग्री अल्कोहल है, और यहां पर हम सी सी एच ओ एच ना होगा, सी एच ओ एच और ये आर और ये आर, ये टू डिग्री अल्कोहल है। इसमें हम ल्यूकास रिएजेंट मिलाते हैं, ल्यूकास रिएजेंट मिलाते हैं, मतलब वही Z N C L two plus H C L मिलाते हैं, तो after five minute after turbidity आती है। टर्बिडिटी आएगी लेकिन पांच मिनट के बाद सेकिंग करेंगे और फाइव मिनट आफ्टर टर्बिडिटी आएगी, तो समझ जाएंगे कि क्या है, सेकेंडरी अल्कोहल है। और अगर वन डिग्री अल्कोहल है, अगर वन डिग्री अल्कोहल है, ठीक है, यानी कि R C H two O H, one degree alcohol की विशेषता ये कि ये O H group single alcohol से, सिंगल कार्बन से अटैच होता है और वो कार्बन की वैलेंसी एक ही कार्बन से अटैच होगी, तो उसको बोलते हैं वन डिग्री अल्कोहल। और इसमें अगर हम ल्यूकास रिएजेंट मिलाते हैं, ल्यूकास रिएजेंट मिलाते हैं, तो बहुत मुश्किल से, बड़ी डिफिकल्टी से टर्बिडिटी आती है, लगभग थर्टी मिनट्स टाइम लेता है और सेकिंग करते हैं तब जाके टर्बिडिटी, टर्बिडिटी इसमें ऑब्टेंड होती है। यानी कि टर्बिडिटी के केस में अगर देखा जाए तो सबसे पहले टर्बिडिटी कौन देगा, टर्सरी अल्कोहल, और सबसे बाद में टर्बिडिटी क्या देगा, प्राइमरी अल्कोहल। तो इस तरह से हम धुंधलापन दिखाई देता है। अगर ल्यूकास रिएजेंट अगर हम अल्कोहल को लेते हैं तो एकदम जैसे वाटरी, वाटर जैसा वो साफ होता है, और उसमें ल्यूकास रिएजेंट मिलाते ही अगर तुरंत टर्बिडिटी आ गई तो टर्सरी, पांच मिनट के बाद टर्बिडिटी आई तो सेकेंडरी, और थर्टी मिनट आफ्टर टर्बिडिटी आ रही है तो वो प्राइमरी अल्कोहल होता है। तो ये है Primary, secondary and tertiary alcohol का आइडेंटिफिकेशन हम किससे कर सकते हैं? ल्यूकास टेस्ट से कर सकते हैं। तो ये आपके एनसीईआरटी में मेंशन किया हुआ है, जरा देखिएगा, टर्बिडिटी के केस में दिया है ना, ठीक है, हो गया। अब आगे हम बात कर रहे हैं डिहाइड्रेशन ऑफ एल्कोहल, ये आपके बुक में दिया है डिहाइड्रेशन ऑफ एल्कोहल, जो बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, डिहाइड्रेशन ऑफ एल्कोहल। ये टॉपिक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में इससे बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पुटअप किए जाते हैं, मैकेनिज्म इसका हर साल देता है। डिहाइड्रेशन ऑफ एल्कोहल का मैकेनिज्म हर साल एक्सप्लेन करता है, आपको बताना पड़ता है। तो डिहाइड्रेशन ऑफ एल्कोहल क्या है? डिहाइड्रेशन का मतलब होता है removal of water from alcohol is called dehydration. Means ये हुआ कि सीधे सीधे removal of, removal of water कहां से? फ्रॉम एल्कोहल। एल्कोहल से वाटर का निकलना ही क्या है? डिहाइड्रेशन है। और ये किसके प्रेजेंस में होता है? तो एसिड के प्रेजेंस में होता है। किसके प्रेजेंस में होता है? एसिड के प्रेजेंस में होता है। हमने कोई भी प्रोटिक सॉल्वेंट ले लेते हैं, कोई भी प्रोटिक सॉल्वेंट, प्रोटिक सॉल्वेंट मतलब होता है ऐसा एसिड जो प्रोटॉन डोनर होता है। तो alcohol treated with protic solvent to form alkene, मतलब ये हुआ कि एल्कोहल जो है, alcohol treated with protic solvent, protic solvent to form alkene, alkene form कर देता है। ये चीज है, एल्कोहल जो है प्रोटिक सॉल्वेंट के साथ ट्रीट करके क्या बनाता है? एल्कीन फॉर्म करता है। अब जैसे मेरे पास एल्कोहल है, जैसे मान लीजिए मेरे पास एथेनॉल है, जिसका फार्मूला है C S two H C S two O H, कहते हैं C S three C S two O H लिख सकते हैं इसको ना, हमने ऐसा इसलिए किया कि आपको दिखाएं वाटर निकल रहा है इसमें से। C H three C H two O H, इसको C H two H C H two O H लिख सकते हैं। और protic solvent, protic solvent concentrate H two S O four हो सकता है, concentrate H two S O four हम लेते हैं और इसको हीट कर देते हैं, ठीक है। तो ये चीज यहां से निकल जाती है, ठीक है। और क्या बनेगा? C H two double bond C H two और प्लस एच टू ओ, क्या बन जाएगा? एच टू ओ बन जाएगा। तो ये आपका डिहाइड्रेशन ऑफ एल्कोहल है। इसी का मैकेनिज्म आपको देखना है।
इसी का मैकेनिज्म आपको एक्सप्लेन करेंगे, what is the mechanism of dehydration of alcohol. लेकिन थोड़ा सा हम ये देखें कि डिहाइड्रेशन का जो प्रोसेस है प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्सरी अल्कोहल में किसमें ज्यादा होता है। मैक्सिमम डिहाइड्रेशन प्राइमरी में होगा कि सेकेंडरी में होगा कि टर्सरी में होगा। इंस्टेंटली डिहाइड्रेशन किसमें होगा, जल्दी से डिहाइड्रेशन किसमें हो जाएगा। तो इंस्टेंटली डिहाइड्रेशन के लिए हमको देखना है कि डिहाइड्रेशन का प्रोसेस सबसे पहले होता किसमें है, इसको हमको देखना है। तो डिहाइड्रेशन का order of dehydration, order of dehydration in alcohol, in alcohol, alcohol के अंदर हम डिहाइड्रेशन के आर्डर को देखें कि पहले किसमें होगा। तो डिहाइड्रेशन का जो आर्डर है वो थ्री डिग्री एल्कोहल में डिहाइड्रेशन क्विकली होता है, जल्दी होता है। उसके बाद किसमें होता है, टू डिग्री एल्कोहल में होता है, और उसके बाद किसमें होता है, वन डिग्री एल्कोहल में होता है। तो डिहाइड्रेशन का ये क्रम है। डिहाइड्रेशन का प्रोसेस सबसे पहले किसमें होगा, थ्री डिग्री एल्कोहल में, ये क्विकली डिहाइड्रेशन हो जाता है इसमें, ठीक है। और ये टू डिग्री में उससे कम डिहाइड्रेशन होता है, और सबसे कम किसमें होता है, वन डिग्री एल्कोहल में होता है। इसके लिए एक्सपेरिमेंट जो है एक किया गया, और वो एक्सपेरिमेंट क्या है जरा ध्यान से देखिएगा। यही एक्सपेरिमेंट है जो आप ऊपर देखें, रिएक्शन का ही एक्सपेरिमेंट है। इसमें करना क्या है कि आर्डर ऑफ डिहाइड्रेशन के लिए हमको ले लेना है, एक्सपेरिमेंट करना है। वो एक्सपेरिमेंट है क्या, इसको देखिए। जैसे मेरे पास one degree dehydration in one degree alcohol, dehydration in one degree alcohol, ये एनसीईआरटी में आपको मेंशन किया, उसको जरा ध्यान से देखिएगा, हम उसको अलग तरह से एक्सप्लेन करें, वही चीजें हैं। वन डिग्री अल्कोहल का मतलब हुआ C H two H C H two O H, यही ना वन डिग्री अल्कोहल है, बोलो। और इसका dehydration hundred percent H two S O four या H three P O four ले लेते हैं, और four forty three kelvin temperature पे, माने इसको इतना लेना पड़ेगा, डिहाइड्रेटिंग एजेंट इतना रखना पड़ेगा, तब जाके इसका डिहाइड्रेशन होगा और बन जाएगा C H two double bond C H two और प्लस एच टू ओ। लेकिन second topic dehydration in dehydration in secondary alcohol, तो सेकेंडरी अल्कोहल में इसको ले लीजिए C H three C H O H होगा ना, ये ओ एच, और ये हो जाएगा सी एच थ्री, ये ना सेकेंडरी अल्कोहल है। और इसका डिहाइड्रेशन हम कराने के लिए हम ले लेते हैं एटी परसेंट, देखिए eighty percent H two S O four, माने इससे कम, R H three P O four और फोर फोर्टी केल्विन टेम्परेचर। तो यहाँ से व्हाट एच यहाँ से ये निकल जाएगा और यहाँ से एच निकल जाएगा, यहाँ से ओ एच निकल जाएगा और यहाँ से क्या निकलेगा, एच निकलेगा। तो बनेगा क्या, C S three C H double bond C S two alkene, आप प्लस एच टू ओ, ठीक है। लेकिन अगर डिहाइड्रेशन थर्ड डिग्री का कराएँ, dehydration in three degree alcohol, three degree alcohol का डिहाइड्रेशन हम कराएँ तो थ्री डिग्री अल्कोहल का मतलब होता है C S three C C S three C S three, यही ना होगा, और यहाँ पर ओ एच होगा। और इसका डिहाइड्रेशन कराने के लिए हम केवल ट्वेंटी परसेंट ही H two S O four use करें या H three P O four ले लें और थ्री फिफ्टी एट केल्विन टेम्परेचर रखा जाए, तो यहाँ से, यहाँ से क्या निकलेगा, यहाँ से एच और यहाँ से ओ एच निकल जाएगा। तो क्या बनेगा, सी एस थ्री सी, ये बन जाएगा double bond C S two. आइए सी एस थ्री को हम यहाँ लिख देते हैं, क्या दिक्कत है, आ प्लस एच टू ओ। तो इन रिएक्शनों से ये प्रूफ हो रहा है कि इसका डिहाइड्रेशन इजी है, थ्री डिग्री अल्कोहल का डिहाइड्रेशन क्या है, इजियर है with respect to primary and secondary alcohol. Reason इसके पीछे यह है कि थ्री डिग्री अल्कोहल में थ्री डिग्री कार्बोकैटायन बनेगा और three degree carbocation is easier form than primary, secondary and primary alcohol. So dehydration of easy in three degree alcohol and उसके बाद जो है माने easy in three degree alcohol, dehydration are easy in three degree alcohol. Three degree alcohol में डिहाइड्रेशन इजी होता है, इसलिए डिहाइड्रेशन का जो मैनर है, डिहाइड्रेशन का जो ऑर्डर है वो थ्री डिग्री अल्कोहल में मैक्सिमम, सेकेंडरी या फिर टर्सरी में होता है। तो ये डिहाइड्रेशन ऑफ अल्कोहल होता है। आपको ये बात समझ आनी चाहिए जो आपको हमने एक्सप्लेन किया। अब इसका मैकेनिज्म हम बताएँ, डिहाइड्रेशन का मैकेनिज्म क्या है उसको समझना है हमको, ठीक है। ये चीज बात ना आ गई समझ में। तो एक्सपेरिमेंटली ये प्रूफ हो गया कि three degree alcohol dehydration is easy with respect to secondary and primary alcohol, ठीक है, हो गया। बोलो भाई, तेज चल रहा है ना। अब क्या है मैकेनिज्म, मैकेनिज्म ऑफ डिहाइड्रेशन, ये, ये चीज एग्जाम में देता है जो अभी हम बता रहे हैं, मैकेनिज्म ऑफ डिहाइड्रेशन। तो what is the mechanism of dehydration?
मैकेनिज्म ऑफ डिहाइड्रेशन, इसको देखिएगा। Dehydration of alcohol takes place in three step. Mechanism of dehydration of alcohol takes place in three step. Three step. Step first, step first, formation of ethyl oxonium ions are protonated alcohol. बात वही होगी, प्रोटोनेटेड अल्कोहल का फॉर्मेशन करिए या एथिल ऑक्सोनियम आयन का फॉर्मेशन करते हैं। तो इसके लिए जैसे हम एल्कोहल ले लेते हैं, सी एच एच तो हर जगह है ना यहाँ पे, सी एच ओ और ये आपका एच हो गया, एल्कोहल है ये। अब ये फ्रॉम एसिड, एच प्लस कहां से लेगा, from acid, H two four से आएगा ये एच प्लस, ये आकर के इसके साथ ऐड हो जाएगा, तो क्या बनाएगा सी, देखिएगा ध्यान से, ये ऐसे तो रहेगा ही, फिर ये सी और ये ऐसे रहेगा, और ओ एच एच और ये आने से प्लस चार्ज, ये हो गया एथिल ऑक्सोनियम आयन। क्या बन गया ये एथिल ऑक्सोनियम आयन या प्रोटोनेटेड अल्कोहल, ये फॉर्म हुआ। स्टेप सेकेंड ये कहता है, step second, what is step second, formation of carbocation. Carbocation का फॉर्मेशन हमको करना है, क्या करना है, कार-, कार्बोकेटायन। तो अब इसको हम ले लेते हैं यहां पे, यानी कि सी, ये जो हमने यहां लिया इसको यहां हम ले लेते हैं, कोई दिक्कत, सी ओ ना, एच एच और ये प्लस चार्ज, ठीक है ये। अब फॉर्मेशन ऑफ कार्बोकेटायन क्या होगा, ये स्लो प्रोसेस होगा, ये स्लो, ये रेट डिटरमाइनिंग स्टेप है, आरडीएक्स रेट डिटरमाइनिंग स्टेप है, यही होगा। होगा क्या कि ये ऑक्सीजन इज इलेक्ट्रोनिगेटिव, यहां पर क्या है, पॉजिटिव चार्ज है, है ना, यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज, तो इलेक्ट्रॉन पेयर, ये दोनों के बीच जो इलेक्ट्रॉन की जो शेयरिंग है, इलेक्ट्रॉन शेयर, ये ऑक्सीजन लेके चला जाएगा अपने साथ। जब लेके चला जाएगा तो क्या बन जाएगा, सी और ये पॉजिटिव, ये कार्बोकेटायन बन गया, अब प्लस एच टू ओ, ये बात समझ आ रही है, बन जाएगा, ये कार्बोकेटायन का फॉर्मेशन हो गया। Step number third, step third, देखिए स्टेप थर्ड क्या है, एलिमिनेशन ऑफ Elimination of proton from कहां से बोलो, फ्रॉम कार्बोकेटायन। कार्बोकेटायन से प्रोटॉन निकलेगा। जरा ध्यान से देखिएगा, यहां पर सी, हम फिर इसको यहां लिख दे रहे हैं, यहां एच है ना हर जगह, यहां एच है, यहां एच है, है कि नहीं एच बोलो, यहां भी एच है, यहां भी एच है, है ना, ये सी, यहां भी एच है, यहां भी एच है, ये प्लस चार्ज है। अब ये बॉन्ड पूरा इलेक्ट्रॉन पेयर है ना, एक वन इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग, तो ये शेयर्ड इसके साथ चला जाए, इलेक्ट्रॉन लेके ये चला जाए, तो चला जाएगा तो क्या होगा, ये C double bond C alkene बन गया, आप प्लस एच प्लस चला गया, जो एसिड से एच निकला था वो फिर निकल गया, यहाँ पे मिल गया। तो इस तरह से ये एल्कीन फॉर्म हो जाता है। क्या फॉर्म हो जाता है, एल्कीन इज फॉर्म। क्या फॉर्म हो गया, एल्कीन फॉर्म हो गया। तो करना मैकेनिज्म ऑफ डिहाइड्रेशन, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, समझ लो। Mechanism of dehydration of alcohol complete into three step. In step first, formation of ethyl oxonium ion और protonated alcohol is form, means alcohol acid से प्रोटॉन को एक्सेप्ट करके प्रोटीनेटेड अल्कोहल बनाता है, और यह प्रोटीनेटेड अल्कोहल सेकेंड स्टेप में क्या करता है कि वाटर को लूज करके कार्बोकेटायन फॉर्म कर देता है। यहां दिखाया जा रहा है कि यहां पर ऑक्सीजन इलेक्ट्रोपॉजिटिव यहां पर है, लेकिन ये पॉजिटिव तो होगा नहीं, निगेटिव होगा, इसलिए इलेक्ट्रॉन पेयर अपने साथ लेके चला जाता है, तो एच टू के फॉर्म में निकल जाता है और ये कार्बोकेटायन इस फॉर्म। अब इस कार्बोकेटायन से एच प्लस निकल जाएगा, ये जो इलेक्ट्रॉन दोनों के बीच एक इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग है, ये इलेक्ट्रॉन लेके इलेक्ट्रॉन पेयर इसके साथ चला जाएगा, तो ये डबल बॉन्ड में कन्वर्ट हो जाएगा और एच प्लस निकल गया। इस तरह से एल्कीन का फॉर्मेशन हो जाता है। तो ये डिहाइड्रेशन ऑफ एल्कोहल है जो इंपॉर्टेंट है। आगे बात समझ में, तो ये चीज है। अब आगे एक चीज और दिया है, ऑक्सीडेशन। हो गया इतना तो कंप्लीट है ना, अब तो टाइम में नहीं, लेकिन फिर भी हम थोड़ा सा एक्सप्लेन करते रहे हैं। ऑक्सीडेशन की बात हम कर रहे हैं। ऑक्सीडेशन, यहां भी oxidation of alcohol, oxidation of alcohol, actual alcohol का ऑक्सीडेशन होगा। तो बेसिकली हमारे पास थ्री टाइप के अल्कोहल हैं, वन डिग्री अल्कोहल, टू डिग्री के अल्कोहल एंड थ्री डिग्री अल्कोहल। तो डिफरेंट टाइप के अल्कोहल का ऑक्सीडेशन प्रोसेस जो है डिफरेंट है, लेकिन यहां पर ऑक्सीडेशन अल्कोहल का अगर होना है, चाहे वो अल्कोहल है, अल्कोहल है, चाहे वो वन डिग्री अल्कोहल है या टू डिग्री अल्कोहल है या थ्री डिग्री अल्कोहल है, इनका जो ऑक्सीडेशन होना है, दो तरह का ऑक्सीडेशन होता है यहाँ पर। हालाँकि वहाँ पर एनसीईआरटी में एक ही ऑक्सीडेशन को मेंशन किया, दो तरह का। एक तो पार्शियल ऑक्सीडेशन होगा, पार्शियल ऑक्सीडेशन होगा, और एक ऑक्सीडेशन जो है कंप्लीट ऑक्सीडेशन होगा, कंप्लीट ऑक्सीडेशन होगा। तो पार्शियल ऑक्सीडेशन और कंप्लीट ऑक्सीडेशन में इसमें कंप्लीट, इसमें जितने भी कार्बन कंपाउंड वो कंप्लीटली ऑक्सीडाइज हो जाएँगे, और इसमें क्या होगा, पार्शियली ऑक्सीडाइज होंगे। कुल मिला के जो ये पार्शियल ऑक्सीडेशन होगा एल्कोहल का, ये इनका जब ऑक्सीडेशन होता है, इनका जब ऑक्सीडेशन होगा तो क्या बनेंगे, carbonyl compound is form, carbonyl compound is form. क्या फॉर्म होते हैं, कार्बोनिल कंपाउंड फॉर्म होते हैं। और इस ऑक्सीडेशन के प्रोसेस में जो एल्कोहल का basically C H and H O bond का क्लीवेज होता है, इन दोनों बांडों का क्लीवेज होता है। देखिए एल्कोहल वन डिग्री अल्कोहल या टू डिग्री अल्कोहल या थ्री डिग्री अल्कोहल, अगर इनका ऑक्सीडेशन होता है तो इस एल्कोहल के सी एच बांड और एच ओ बांड का क्लीवेज होगा, और क्लीवेज होगा तो कार्बोनिल कंपाउंड फॉर्म हो जाएगा। दैट्स ऑल। अब हम कुछ स्टेप आपको कुछ रिएक्शनों को हम बताते हैं। अब यहाँ पर oxidation of alcohol is responsible for acidified or alkaline KMnO4 oxidising agent, या एसिडिफाइड सोडियम डाइक्रोमेट या potassium dichromate or nitric acid or PCC pyridinium chlorochromate, आपके एनसीईआरटी में दिया है, उसको देखिएगा, वो समझिए इसको, क्या इसको ध्यान से देखें। Oxidation of alcohol, different type का ऑक्सीडेशन ऑफ एल्कोहल जो है क्या होता है, जैसे मान लीजिए कि मेरे पास आर सी ओ और ये ओ एच है, अरे sorry R C H H.